फिल्म बेवकूफिया में हॉट एंड सिज्लिंग बिकीनी अफ़तार में नज़र आने वाली सोनम ने अपनी कंटेंप्रोरी आक्ट्रसेस पर साधा है निशाना काट्रीना कैफ और दीपी का पादको उनको खास और खुद को आम बताकर सोनम ने फिल्म में अपने लोग को किया है डिफेंड सोनम का साफ कहना है कि फिल्म में अपने क्यरक्टर की डिमांड को देखते हुए उन्होंने ये बॉल्ड सीन्स प्ले किये हैं साफ है कि सोनम कपूर यहां कहना चाहती है कि बाकी बॉलीवूड अप्रसेस की तरह वो अपने बॉड़ी को फ्लॉंट नहीं करना चाहती और फिल्म में उनका जो भी बॉल्ड अवतार दिख रहा है वो स्क्रिप्ट की डिमांड है वैसे सोनम ने ये भी साफ कर दिया है कि फिल्म में उनका जो बॉल्ड अवतार नज़र आ रहा है वो फिल्म के कुछ ही सीन्स में दिखेगा वैसे ये तो कहना ही पड़ेगा कि सोनम काफी हमबल है फिल्म में इतने बोल्ड और बिंदास अंदाज में होने के बावजूद सोनम खुद को बाकी contemporary actresses से कम मानती है वैसे सोनम कपूर किसी event पर मौजूद हो और वहाँ fashion की बात ना हो ऐसा कैसे हो सकता है यहाँ सोनम के को अक्टर आयुशमान ने बताया कैसे सोनम उनकी official stylist बन गई है कई वार वाट शों से पहले मैं अपनी picture click करके दो options देता हूं this or that तो फिर ये मुझे अप्रूब करती हैं कि हाँ ये पहन लो ऐसा होता कई बाद I swear on God जब ही इमरान मेरा जो बहुत करीब दोस्त है जब भी वो अवंतिका के लिए कोई भी gift लाता है तब भी मुझे bags की options भीचता है मैं actually personal shopper होगी हूं सारी की heroes की अपनी heroine, girlfriend या अपनी wives के लिए wealth of fashion queen सोनम बन गई है industry की fashion guru stars हो या उनकी wife हर कोई fashion tips के लिए सोनम कपूर को ही contact करता है for रुदरानी चटोराज, zoom, Mumbai